नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel viral Hindi news में स्वागत है। दोस्तों, Shah का मिशन-120 कोलन ओडिशा में BJP नेताओं के साथ बनाई चुनावी रणनीति। भाजपा अध्यक्ष अमित शाह ने ओडिशा में आज राज्य के नेताओं के साथ बंद कमरे में बैठक की ताकि चुनावी रणनीतियों को दुरुस्त किया जा सके। उन्होंने ओडिशा में होने वाले विधानसभा चुनावों के लिए एक सौ सैंतालीस में से 120 सीटें जीतने का लक्ष्य रखा है। भगवा दल के एक वरिष्ठ नेता के अनुसार बीजू पटनायक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर पहुंचने के बाद Shah का पार्टी के वरिष्ठ नेताओं ने शानदार स्वागत किया। हवाई अड्डे पर मौजूद नेताओं में केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और जुएल ओराम तथा पार्टी की राज्य इकाई के प्रमुख बसंत पांडा शामिल थे। पार्टी कार्यकर्ताओं में भरा जोश। वरिष्ठ नेता ने बताया कि ओडिशा विधानसभा चुनावों और लोकसभा चुनावों में एक वर्ष से भी कम समय को देखते हुए भाजपा प्रमुख के दौरे से पार्टी कार्यकर्ताओं में उत्साह बढ़ा है, जो सत्तारूढ़ बीजद से मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। बीजद वर्ष 2000 से ही ओडिशा में सत्ता में है। उन्होंने कहा कि यह दौरा बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि भाजपा अध्यक्ष ने आगामी विधानसभा चुनावों में पार्टी के लिए एक सौ सैंतालीस में से कम से कम 120 सीटों पर जीत का लक्ष्य रखा है। हम उनके सपने को हकीकत में तब्दील करने के लिए दिल से काम कर रहे हैं। वरिष्ठ नेताओं के साथ करेंगे मुलाकात। पार्टी की राज्य इकाई के उपाध्यक्ष समीर मोहंती ने कहा कि दिन भर के दौरे में Shah संगठन की गतिविधियों की समीक्षा करेंगे और राज्य के वरिष्ठ नेताओं के साथ चुनावी रणनीति को अंजाम देंगे। उन्होंने कहा कि Shah भुवनेश्वर, पुरी और कटक लोकसभा क्षेत्रों में 21 विधानसभा सीटों में हर पंचायत के दो नेताओं के साथ मुलाकात करेंगे। दोस्तों, मैं आप तक नई नई वीडियो पहुंचाता रहूं, इसके लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.